hello doston, नमस्कार। आज मैं आपको almanda का प्लांट dikha रही हूँ। Almanda एक पेरिनियल फ्लावरिंग प्लांट है। अगर आपने एक बार अपने गार्डन में लगा लिया है तो हमेशा आपके गार्डन में बना रहेगा और हमेशा फ्लावरिंग करता रहेगा। तो almanda की केयर हम सर्दियों में कैसे करें, कौन सा इसको फर्टिलाइज़र दें, इसकी कटिंग कब करें और कटिंग से इसे कब लगाएं, चलिए जानें दोस्तों almanda के बारे में। Almanda एक परमानेंट फ्लावरिंग करने वाला एक खूबसूरत सा फ्लावरिंग प्लांट है और इसकी कई कलर वैरायटियाँ आती हैं। और ये देखिए मेरे पास पिंक है और इसमें एक येलो कलर के भी फ्लावर प्लांट आते हैं। इसके फ्लावर घंटी नुमा होते हैं। देखिए कितने बड़े-बड़े फ्लावर हैं और घंटी नुमा फ्लावर हैं और इसकी कलियां भी काफ़ी बड़ी सी होती हैं और काफ़ी फ्लावरिंग करता है ये प्लांट। इस समय भी सर्दियों में भी देखिए January में भी ये कितनी फ्लावरिंग कर रहा है और इसमें फ्लावर तो आए हुए हैं परंतु कम है और इसमें पूरे साल फ्लावरिंग करता रहता है। December और January दो महीना ये rest period में रहता है। तो इस समय इसका rest period चल रहा है, तो इस समय हमें इसको कोई भी फर्टिलाइज़र नहीं देंगे। हम इस समय मैं कर रही हूँ अपने प्लांट की कटिंग। तो ये पीरियड प्लांट की कटिंग और छटाई के लिए काफ़ी अच्छा पीरियड चल रहा है, तो आप अपने प्लांट की कटिंग कर सकते हैं। तो आज मैं आपको अपने प्लांट की कटिंग करते हुए दिखा रही हूँ। तो मैं देखिए ट्री आकार में बन गया है। मैं इसको एक ग्रिल के सहारे ऊपर की ओर ले गई हूँ। इसकी लचीली टहनियाँ होती हैं तो इसको सहारे की आवश्यकता होती है, तो इसको किसी सपोर्ट के सहारे आप कहीं भी आकार दें, कैसा भी आकार दें तो ये लग जाता है। तो देखिए मैं इसको ग्रिल के सहारे ऊपर की ओर ले गई हूँ और आज मैं इसकी कर रही हूँ कटिंग। Almanda को कटिंग से लगाना बहुत ही आसान है। आप इसकी कटिंग बरसात के मौसम में लगा सकते हैं और पाँच छः इंच की कटिंग आप नॉर्मल मिट्टी में लगा लें तो ये आसानी से ग्रो हो जाती है और पानी में भी ये ग्रो हो जाता है। तो एक ही प्लांट से आप इसके कई प्लांट बना सकते हैं। ये हमेशा फ्लावरिंग करने वाला एक खूबसूरत सा फ्लावरिंग प्लांट है और काफ़ी बड़े-बड़े इस घंटी नुमा इसके फ्लावर आते हैं और गुच्छों में फूल आते हैं। देखने में बहुत ज़्यादा खूबसूरत दिखाई देते हैं। एक ही ब्रांच में देखिए गुच्छों में इसके कलियां खिली हुई हैं, फ्लावर आते रहते हैं और काफ़ी देखिए कितने ज़्यादा इसमें गुच्छों में फूल आए हुए हैं। तो ये बहुत ही खूबसूरत प्लांट है और इसके पत्तियों के आकार भी अलग हैं। जैसे ये पिंक कलर में है तो इसकी पत्तियां कुछ जर्जरी सी हैं और येलो कलर के जो फ्लावर आते हैं वो इससे बड़े होते हैं और वो उसमें पत्तियां काफ़ी चमकीली हैं और लंबी पत्तियां हैं। तो पत्तियों के आकार भी फ्लावर के हिसाब से अलग-अलग होते हैं। तो ये इसमें कई कलर वैरायटियाँ फ्लावर में मिलती हैं और इसमें वाइट कलर का भी almanda आता है, पिंक में भी है और एक येलो कलर में आता है, कॉमन कलर है येलो, और उसमें काफ़ी अच्छे फ्लावर आते हैं।
तो इस समय हम इसकी देखभाल क्या करें, गुड़ाई करें अपने प्लांट की और इसे कोई भी कंपोस्ट देने की ज़रूरत नहीं है अभी। और इसमें हल्का पानी आप देते रहें जिससे प्लांट ख़राब ना हो। और फरवरी आते आते फिर से आप इसकी गुड़ाई करके इसमें फिर से नई कंपोस्ट देंगे, नई गुड़ाई गुड़ाई करने के बाद नई खाद देंगे उसे, तो फिर से आपके वहाँ फिर से इसकी ग्रोथ हो जाएगी और ये फिर से फ्लावरिंग करने लगेगा। पूरे साल फ्लावरिंग करने वाला एक खूबसूरत सा फ्लावरिंग प्लांट है। जब इसकी मिट्टी तैयार करें तो उसको वेल्डन मिट्टी की आवश्यकता होती है, जिसमें 40 परसेंट गार्डन सॉइल, 30 परसेंट सैंड और 30 परसेंट इसमें कंपोस्ट मिलाकर मिट्टी तैयार करें। और फंगीसाइड के रूप में नीम की खली अवश्य मिलाएं। समय समय पर अपने प्लांट में नीम ऑयल का स्प्रे करते रहें, जिससे प्लांट में फंगस नहीं लगेगी और प्लांट ख़राब नहीं होगा और हमेशा आपका प्लांट चमकीला बना रहेगा और स्वस्थ दिखाई देगा। जहाँ तक हम पानी की बात करें, इस प्लांट को पानी की भी आवश्यकता है। पानी भी आप समय समय पर देते रहें, मॉइस्चर बना रहे। परंतु जब हफ्ते में पानी आप डालें तो हफ्ते में एक बार स्प्रे के माध्यम से पानी अवश्य डालें अपने प्लांट में। स्प्रे के माध्यम से पानी डालने से प्लांट काफ़ी स्वस्थ रहते हैं और साफ़ सुथरे दिखाई देते हैं और पत्तियों को पानी की आवश्यकता होती है तो स्प्रे के माध्यम से आप पानी पौधों में अवश्य डालें। जब भी आलमांडा के प्लांट को आप लगा रहे हैं तो हम इसके सनलाइट की बात करें तो इस प्लांट को सन लविंग प्लांट है। इसे जब भी आप लगाएं ऐसी जगह पर लगाएं जहां पर सात आठ घंटे की धूप आती है, तो वहां पर ये काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग करता है। मैंने इसे ऐसी जगह पर लगाया है जहां सुबह से शाम तक धूप रहती है, तभी ये इतनी ज़्यादा फ्लावरिंग कर रहा है और एकदम ट्री आकार में बन गया है। तो बहुत ज़्यादा इसमें फ्लावरिंग आती है। अब मैं इसकी कर रही हूँ बिल्कुल कटिंग, बहुत सारी कट मैं इसको हार्ड कटिंग कर रही हूँ, कुछ टहनियाँ नहीं बचाऊँगी। उसके बाद जब इसमें पत्तियाँ आएंगी तो मैं आपको दिखाऊंगी कि मैंने इसकी कटिंग कैसे की। देखिए कितने ज़्यादा इस समय भी इसके फ्लावर हैं। तो समय समय पर आप अपने प्लांट की कटिंग करते रहें, जिससे आपका प्लांट काफ़ी घना हो जाएगा। जितना घना प्लांट होगा उतनी अच्छी इसमें फ्लावरिंग होगी और ये फ्लावर भी बहुत ही ज़्यादा अच्छे दिखाई देते हैं, खूबसूरत दिखाई देते हैं और लंबे समय तक प्लांट पे बने रहते हैं। स्प्रे के माध्यम से पानी डालने से ये होता है कि इसमें जो सूखे हुए फूल होते हैं वो इसी टहनियों में ही चिपक जाते हैं। और अगर प्लांट की हाइट ज़्यादा है तो हर रोज़ आप प्लांट की सफाई नहीं कर सकते, तो स्प्रे के माध्यम से जब आप पानी डालेंगे तो सूखी हुई पत्तियां और सूखे हुए फूल सब नीचे गिर जाते हैं, पर प्लांट की सफाई हो जाती है। तो इस एक हफ्ते में एक बार स्प्रे के माध्यम से पानी इसमें प्लांट में अवश्य ही दें।
मैं तो इसमें स्प्रे के माध्यम से ही पानी देते रहती हूँ। और देखिए कितना खूबसूरत फ्लावर प्लांट है ये। इसे आप गमले में भी और ज़मीन में दोनों में ही लगा सकते हैं, तो गमला इसके लिए बड़ा रखें। देखिए मैंने कर दी है पूरे प्लांट की कटिंग और मैंने इसको इस आकार में बना दिया है और इसमें जब पत्तियां आएंगी तो मैं आपको दिखाऊंगी। तो आप भी अपने प्लांट की कटिंग इस समय कर सकते हैं और इसमें फिर से नई फ्लावरिंग और नई पत्तियां ले सकते हैं। Thank you.